अगर हमने सरकर्ण में मोज करते हैं। ऐसे फिलीप पॉंट्ट एक लिए फिलीप फिलीप हर्मॉनिक स्वोडी तियुक्त बोडि पेने फिलीप विए त्लीप हर्मॉनिक मोशनिक को फो करता हुर्डीव इसके लिए ताइम पिरियोड बताना होगी। यह सब्सक्राइब यह जाता है जो इतनी देर में अपनी वाइब्रसन कम्रीट करता हूं प्रक्राइब दुपार पर आकर यह दूबारण दूबर इस टोरिंग फोस्ट बैस्यां पर यह बैस्ट जाता है यहां पर आने और यहां से वापिस वहां जाकर ने में ज़ाती है एक complete time period T लगता है यानि कि मैं ऐसे कह से स्टीम कि इसे एक्स्टरनल फोर्स F लगाई जाती है कि यह पॉइंट यहां पर आता है और जब यह वापस बैस बैस जाता है अपने पॉजिशन बे तो half wavelength complete करता है और स्ट्रिंग को compress करता है कि बार दुबारा अपनी पॉजिशन पर आता है तो एक complete lambda travel हो जाती है यानि एक complete wavelength के लिए एक complete time period T लगता है यानि कि यह का आदा हिसा T by 4 wavelength में T by 4 time period में आदा हिसा और एक आधी wave T by 2 time period में और एक complete wave एक पूरे time interval T में travel होती है जब एक circle में point movements हो करता है तो में मालूम है कि इस पूरा पूरा time period T होता है जब एक complete wavelength ट्रावल होता है जब एक circle में point movements हो करता है तो में मालूम है कि इस पर प्रोजेक्शन है अगर यह point T है तो इसको projection यहां पर N पर बनेगा और यह projection जो है वो अपनी जो position है बार बार अपनी name इस point से आवे पी के दोहराता है जिसके विदा से यह जब एक complete rotation करता है इस तरह से यह complete set रूपेट करता है इसका जो projection है वो vertical line पर बंता चला जा रहा है as well as horizontal line पर और इस तरह से wavelength भी complete होती चली जा रही है यह formula हम इस्तमाल करते हैं कि कूल तय करदा पासना हमेशा velocity और जितना वक्त दरकार होता है उसके हासिलों जर्व के बराबर आजाता है अगर इस situation में देखा जाए तो यह point C जब एक complete rotation complete करता है तब ही इसका जो projection है जो बनता है यह complete जो मुमेंट्स हो करता है अपने main position के आ जर्वी दिख्वेश्मेंट्स की बात की जाए तो हम S को ठीटा से रिप्रजान करते हैं इस situation में मैं अगर इस सब चीजों को सर्कुलर मॉशन की तर्म में लिखो तो ठीटा इस इकोल स्टो मेगा इंटू तू ताइम पीरेट टी लिखना चाहिए और मुझे मालूं कि कि सब्सक्राइब कर रहा है तो इस पॉइंट सी में कम्प्लीट एक रुपेशन ट्रावल की है और इस कम्प्लीट रुपेशन में तू पाई एंगल्स होते हैं यानि कि यहां पर तू पाई इस इकोल सो उमेगा और टाइम जो है वो क्यापिटल टाइम इंटर्वल सी है और सब्सक्राइब कर रिलेशन्शिप निकालें तो तू इस इस इकोल स्कुर्ट तू पाई डिवाड़ी बाइद बाइगा आजाता है अब हमारे में यह मसला यह है कि इस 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 पर कोई प्लाइज की जाती है और एप अप्लाइज दने के बाद इसमें दू रिस् इस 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 इ अब अगर इस वाल इस्प्रेशन को इस इस्प्रेशन के जो माइनस k by m into xm पे कम्पेर करें तो हमें मालुम है कि जब कि दो ही कोयन की left hand side आपस में बराबर हो तो इसमें उनकी right hand side 3 आपस में बराबर होती है अगर इस चीज़ को में यहां पर apply करूँ तो मैं क्या सचीन के minus omega square into x minus k by m into x sql है इसे लिखने का फाइदा क्या है इसे लिखने का फाइदा यह हुआ कि दोनों साथ से जो एक section वापस में cancel out हो जोते हैं और हमें omega का इस चाहिए था यह minus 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 को भी cancel out तर दिया और k divided by m जो है हमारे पास omega square का expression कराता है आप क्योंकि हमें square में पर expression चाहिए नहीं तो हम यह असानी candle hood लेतर यहां पर cancel out चाह सकते हैं और जो हमारे पास omega का expression आता है वो k divided by m है तो इस situation प्रिंग के motion से और circle में move करके हुए point के projection की motion से उनकी acceleration को compare करके हम लोग ने omega की value find out कर ली और time period is equal to 2 phi by omega है इस omega की जगा हम इसकी value easily put करके देख सके हैं कि हमारा time period कि सीच के बराबर निकलता है तो इसको अगर इसमें put किया जाए तो time period हमारा पास जोसे में क्या बनता है divided by k by m और यह division में है division के बाद भी इस चीज़ डिवाइड हो रही है तो इसमें उल्टा आकर नहीं लिख सकती हूं कि 2 phi अगर मैं इसक्रा से supposedly लिखने हैं तो यह m divided by kt equal आ जाता है इसका मतलब है कि हमारा time period बराबर आ जाता है 2 phi underhood m by kt यह तो इसका मतलब है कि time period हमेशा इसका मैस की डार्टी परपोर्शन होगा अंडरूर मैस के और स्क्रिंग कॉंशन के अंडरूर के इन वर्टी परपोर्शन होगा और इसका length से कोई relation नहीं है यानि कि time period length पर dependent नहीं है तो इस expression से हम लोग time period find out कर सकते हैं ऐसी motion के लिए जो simple harmonic motion को represent करते हूं पर इजम्पर बैसे कि spring या circle में मुख करते हूं कि किसी भी body के लिए हम लोग time period निकार सकते हैं कि कितना time लगता है उन्हें एक wave को complete करने में या अगर उसका mass different हो जाए spring constant different हो जाए तो हम easy इसका time period find out कर सकते हैं आप सकते हैं